ठंड का मौसम वैसे तो बहुत मजे का मौसम होता है क्योंकि इसमें शारीरिक ताकत बढ़ जाती है, भूख बढ़ जाती है, बल बढ़ जाता है, व्यायाम अच्छे से कर सकते हैं, यह सब कुछ अच्छा होता है। पर इसके साथ कुछ समस्याएं भी आ जाती हैं, जिसमें से सबसे बड़ी समस्या यह है कि बार बार पेशाब या फिर यूरिन का आना। ठंड के मौसम में नींद बहुत अच्छे से आती है और ठंड में रजाई ओढ़कर सोने का एक अलग ही आनंद है। पर होता यह है कि थोड़ी देर सोने के लिए गए और फिर तुरंत यूरिन का वेग आ जाता है, आप उसे दबाकर भी रखें तो पेन होने लगता है और तकलीफ होती है। तो इतनी ठंड में उठकर बाहर जाओ, यूरिन करके आओ, फिर एक डेढ़ घंटे के बाद फिर से यूरिन आने लगता है। तो इसमें सोने का मजा तो चला ही जाता है और ठंड भी झेलनी पड़ती है और समस्या भी बनी रहती है। तो ये जो कॉमन समस्या है जो कि ठंड में बहुत ज्यादा होती है, उसमें क्या करें? कोई ऐसी घरेलू चीज क्या है जिससे कि यूरिन जो इतना ज्यादा मात्रा में होता है ठंड में, उसे कंट्रोल किया जा सके? जी हाँ, आपके घर में एक ऐसी चीज है जिसका अगर आप सेवन करते हैं तो बार बार जो यूरिन आपको होता है उससे आपको कंट्रोल मिल सकता है। तो उसका नाम है तिल। तिल यूरिन को कम करने वाली दवाइयों में एक बहुत ही अच्छी दवा है। आयुर्वेद के भाव प्रकाश ऋषि तिल का वर्णन करते हुए कहते हैं कि अल्पमूत्रकृत, अर्थात अगर पेशाब ज्यादा मात्रा में बनता है तो ऐसे लोगों को तिल खाना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो बहुत ज्यादा urine आना होता है या भोजन के बाद, पाचन क्रिया के बाद जब पेशाब का फॉर्मेशन या यूरिन का फॉर्मेशन ज्यादा होता है तो तिल उस यूरिन को कंट्रोल करने का काम करता है। तो ठंड के मौसम में अगर आपको बहुत ज्यादा पेशाब हो रहा हो तो आप तिल जरूर खाएं, पर अकेला तिल भी खाने में मजा नहीं आएगा, तो उसमें एक और चीज ऐड कर दें जो कि तिल की पावर को भी बढ़ा देगी और बहुमूत्रता को भी कंट्रोल कर देगी, तो उसका नाम है गुड़। गुड़ कफ के लिए बहुत ही कमाल की दवा है अगर पुराना गुड़ हो तो। पुराना गुड़ यहाँ तक कि डायबिटीज के पेशेंट भी खा खा सकते हैं, ऐसा आयुर्वेद में कहा गया है। तो पुराना गुड़ और तिल, अर्थात तिल और गुड़ का जो लड्डू बनता है वह यूरिन को कम करने के लिए सबसे अच्छी दवा है। खास करके बूढ़े लोग जिनको कि बहुत ज्यादा यह समस्या होती है, उनका जो ब्लैडर कंट्रोल है वो कम हो जाता है और बार बार उन्हें यूरिन होने लगता है। या ऐसे बच्चे जो कि रात में ही बिस्तर पर यूरिन कर देते हैं, बेड वेटिंग की जिनको समस्या है, ऐसे बच्चों में, या फिर महिलाएं जिनके साथ ऐसा होता है कि ट्रैवल आदि करने के दौरान बार बार उनको यूरिन की समस्या है तो उन्हें समस्या झेलनी पड़ती है। तो ऐसे सभी लोग जिनका ब्लैडर कंट्रोल कम है, जिन्हें यूरिन बार बार होता है, यूरिन ज़्यादा बनता है, उन सभी के लिए तिल और गुड़ के लड्डू चबा चबा कर खाना बहुत ही कमाल की चिकित्सा है। अगर आपको गुड़ नहीं सूट करता तो इसी तिल को आप चबाकर थोड़ी सी शहद के साथ भी खा सकते हैं, वो भी आपको इतनी ज़्यादा जो बहुमूत्रता हो रही है उसे कंट्रोल करने में मदद करेगा। अब ये गुड़ और शहद डायबिटीज वालों के लिए भी सूटेबल है, तो वो भी इसे कम मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। तो ठंड के मौसम में अगर आपको बहुत ज्यादा यूरिन की समस्या है, बार बार बिस्तर से उठकर आपको पेशाब के लिए जाना पड़ता है, तो तिल और गुड़ के लड्डू चबाकर खाएं और तिल या फिर तिल को चबाकर खाने के बाद शहद खाएं, तो वो आपको इसे कंट्रोल करने में बहुत मदद करेगा। अब एक क्वेश्चन और आ सकता है कि तिल सफेद या काला, तो काला तिल ज्यादा अच्छा है, लेकिन अगर वो ना मिले तो सफेद वाला तिल भी आप यूज कर सकते हैं। तो ठंड के मौसम में ये एक छोटा नुस्खा अपना कर देखिए, यूरिन ज्यादा होने की तकलीफ में यह आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। Thank you.